राम एक बहुत न्यायप्रिय और ख्याल रखने वाले राजा माने जाते थे। कुत्ते ने राम से कहा, हे राम, मैं न्याय चाहता हूँ। बिना किसी वजह के मेरे ऊपर हमला हुआ है। मैं बस यूँ ही बैठा हुआ था। सर्वार्थ सिद्ध ने कहा, जी हाँ, मैं उस अपराध का दोषी हूँ जिसका आरोप कुत्ते ने मुझ पर लगाया है। तो दरबारियों ने पूछा, यह कैसा फैसला है? क्या यह दंड है? वो आदमी तो बहुत खुश है। राम एक बहुत न्यायप्रिय और ख्याल रखने वाले राजा माने जाते थे। हर दिन वो दरबार में बैठकर लोगों की समस्याएँ सुलझाने की कोशिश करते थे। तो एक दिन दिन के अंत में शाम को जब वो दरबार की कार्यवाहियों को खत्म करने वाले थे, जब उन्होंने सभी लोगों के साथ काम पूरे कर लिए, तब उन्होंने अपने प्रति गहरा समर्पण रखने वाले भाई लक्ष्मण से कहा कि बाहर बरामदे में जाकर देखो कि कोई इंतजार तो नहीं कर रहा है। लक्ष्मण बाहर गए, इधर उधर देखा और वापस आकर कहा, वहाँ और कोई नहीं है, हमारा आज का काम खत्म हो गया है। राम ने कहा, फिर से जाकर देखो, शायद कोई हो। ये कुछ अटपटी बात थी, वो बस अभी देखकर आए थे, फिर से राम कह रहे हैं कि जाकर देखो। तो लक्ष्मण फिर से गए और आसपास देखा, वहाँ कोई नहीं था। वो बस लौटने ही वाले थे कि उनका ध्यान वहाँ बैठे एक कुत्ते पर गया, जिसका चेहरा बहुत उदास था और जिसके सिर पर एक घाव था। तब उन्होंने कुत्ते को देखा और उससे पूछा, क्या तुम किसी चीज का इंतजार कर रहे हो? कुत्ता बोल पड़ा और उसने कहा, हाँ, मैं राम से न्याय चाहता हूँ। तब लक्ष्मण ने कहा, तुम अंदर आ जाओ, और वो उसे दरबार में ले गए। कुत्ते ने आकर राम को प्रणाम किया और राम से कहा, हे राम, मैं न्याय चाहता हूँ।
For no reason.
बिना किसी वजह के मेरे ऊपर हमला हुआ है। मैं बस यूँ ही बैठा हुआ था।
एक आदमी जिसका नाम सर्वार्थ सिद्ध है, उसने आकर मेरे सिर पर बेवजह ही डंडे से मार दिया। मैं बस बैठा हुआ था। मैं न्याय चाहता हूँ। तुरंत राम ने सर्वार्थ सिद्ध को खोजने के लिए लोग भेजे।
For Sarvartha Siddha, who was a beggar.
वो एक भिखारी था। उसे दरबार में लाया गया। तो राम ने पूछा, तुम अपने पक्ष में क्या कहना चाहते हो?
So Rama asked, what is your side of the story?
ये कुत्ता कह रहा है कि तुमने बेवजह उसे मारा है।
Here this dog Sarvartha said, yes, I am guilty of crime.
सर्वार्थ सिद्ध ने कहा, जी हाँ, मैं उस अपराध का दोषी हूँ जिसका आरोप कुत्ते ने मुझ पर लगाया है। मैं भूख से तड़प रहा था, मैं गुस्से में था और हताश था।
I was overtaken by hunger, I was angry, frustrated.
ये कुत्ता मेरे रास्ते में बैठा हुआ था तो गुस्से और हताशा में मैंने बिना किसी वजह के इस कुत्ते के सिर पर डंडा मार दिया।
This dog was sitting in so simply for no reason, out of my anger, dog Whatever please give.
आप जो भी दंड देना चाहते हैं, कृपया मुझे दीजिए।
Then
तब राम ने इस मामले को मंत्रियों और दरबारियों के सामने रखा और कहा, आप इस भिखारी के लिए क्या दंड तय करना चाहते हैं?
ministers he said, what is the punishment that you think?
उन सबने इस पर विचार किया और कहा, एक पल रुकिए, यह बहुत पेचीदा मामला है।
They all thought about it and they said, wait a minute, this is a very complicated case.
पहली बात है कि इस मामले में एक इंसान और एक कुत्ता शामिल हैं।
First of all, this is a case where a human being and a dog are involved.
तो जो नियम कानून हम आम तौर पर जानते हैं, वो इसमें लागू नहीं होते।
So all the laws that we normally know are somehow not applicable. So, being the king,
तो एक राजा के रूप में ये आपका अधिकार है कि आप इसका फैसला करें।
it is your prerogative to come up with a judgment.
राम ने कुत्ते से पूछा, तुम क्या कहते हो?
I asked the dog, what do you say?
क्या तुम्हारे पास कोई सुझाव है? कुत्ते ने कहा, जी हाँ, इस आदमी के लिए मेरे पास एक उचित दंड है।
The dog said, yes, I have an appropriate punishment for this man.
वो क्या है, हमें बताओ। तो कुत्ते ने कहा, उसे कलिंजर मठ का मुख्य महंत बना दीजिए।
So the dog said, make him the chief monk of Kalinjar.
राम ने कहा, ऐसा ही किया जाए।
Rama said, so it be.
और भिखारी को कलिंजर मठ का मठाधीश बना दिया गया, जो एक बहुत प्रतिष्ठित मठ था।
And the beggar was appointed as the chief of the Kalinjar monastery, which was a very celebrated monastery.
तो राम ने भिखारी को एक हाथी दे दिया।
So Rama gave him an elephant.
वो इस दंड से बहुत खुश होकर हाथी पर सवार हो गया और बहुत प्रसन्नता से मठ की ओर चल दिया।
The beggar climbed the elephant, too pleased with the punishment. With great joy, he rode off to the monastery.
तो दरबारियों ने पूछा, ये कैसा फैसला है?
So the court said, what kind of judgment is this? Is this The man is too happy.
क्या ये दंड है? वो आदमी तो बहुत खुश है। तब राम ने कुत्ते को कहा, तुम खुद इस फैसले को स्पष्ट करो।
Rama asked the dog, why don't you?
कुत्ते ने कहा, अपने पिछले जन्म में मैं कलिंजर मठ का
The dog said, in my previous life, I was the chief monk of the Kalinjar monastery.
मठाधीश था।
और मैं वहाँ इसीलिए गया था क्योंकि मैं अपने आध्यात्मिक कल्याण के प्रति वाकई समर्पित था और उस मठ के प्रति भी जो कई दूसरे लोगों को
Because I was truly dedicated to my spiritual well-being and also to the monastery which was instrumental in imparting spiritual well-being to many other people.
उनके आध्यात्मिक कल्याण में सहायता कर रहा था।
I went there with a commitment
मैं वहाँ प्रतिबद्ध होकर गया था कि खुद को और हर किसी को यह संभावना प्रदान करूँगा और मैंने इसके लिए मेहनत की और अपनी ओर से सर्वोत्तम किया।
to offer this to myself and to everybody, and I tried, I did my best. But as days passed,
लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते गए धीरे धीरे मेरे मन के दूसरे विचार कभी कभार मुझ पर हावी होने लगे।
slowly, other impressions in my mind, here and there overtook me.
अधिकतर तो मैं अपने लक्ष्य पर टिका रहता था, लेकिन कभी कभार वो मुझ पर हावी हो जाते थे।
Mostly I remained steadfast to my purpose, but here and there it overtook me. The name and fame that came along with the chief, being a chief monk, somewhere affected me.
मुख्य महंत बनने के साथ साथ मुझे जो नाम और प्रसिद्धि मिली, उसने मुझ पर प्रभाव डाला।
Many times my ego performed, not me.
कई बार मेरे बजाय मेरा अहंकार काम करने लगता था।
Many times I started enjoying
कई बार मेरे पद के कारण
the simple recognition by the people as to who I was.
लोगों द्वारा दी गई सरल सी पहचान से मुझे अच्छा लगने लगता था। लोग मुझे एक पवित्र आदमी मानकर वैसा बर्ताव करने लगे।
People started treating me like a holy man.
मैं अपने भीतर जानता था कि मैं वैसा नहीं हूँ, लेकिन मैं वैसा बर्ताव करने लगा।
Within myself I knew I was not, but I started behaving like one, started demanding the things that would normally belong to a holy person.
उन चीज़ों की मांग करने लगा जो आमतौर पर एक पवित्र व्यक्ति के पास होती हैं। मैंने खुद को अपने संपूर्ण रूपांतरण की ओर प्रतिबद्ध नहीं किया, लेकिन वैसा होने का दिखावा करने लगा और वैसे भी लोगों ने मेरा साथ दिया।
I did not commit myself to my total transformation, but started pretending like one and anyway people supported me.
ऐसी चीज़ें हुई।
Such things happened.
और खुद के आध्यात्मिक कल्याण के प्रति और अपने आसपास के लोगों के प्रति मेरी प्रतिबद्धता धीरे धीरे कम हो गई।
And slowly, my commitment for my spiritual well-being and the people around me slowly receded. Many moments I tried to bring myself back, but the overwhelming recognition around me, somewhere I lost myself.
कई मौकों पर मैंने खुद को मार्ग पर वापस लाने की कोशिश की, लेकिन अपने चारों ओर मौजूद ज़बरदस्त पहचान में मैं कहीं खो गया था। और ये सर्वार्थ सिद्ध इस भिखारी के अंदर गुस्सा है, इसमें अहंकार है, इसमें हताश होने की क्षमता है।
And this Sarvartha Siddha, this beggar, has anger in him, has ego in him, is capable of frustration.
तो मैं जानता हूँ कि वो खुद को दंड देगा, जैसे मैंने दिया।
So I know he will punish himself.
तो ये उसके लिए सबसे अच्छा दंड है।
This is the best punishment for him.
उसे कलिंजर मठ का मठाधीश बनने दीजिए।
Let him be Kalinjar monastery. People bring enormous amount of punishment upon themselves, pain and suffering upon themselves.
लोग खुद को असाधारण मात्रा में दंड दे देते हैं, खुद पर पीड़ा और कष्ट ले आते हैं। पर ज़रूरी नहीं है कि उनका जीवन बुरे कामों में लगा हुआ हो।
Not life committed to evil.
हो सकता है कि जीवन आध्यात्मिक कल्याण के लिए प्रतिबद्ध हो।
Life may be committed to many good things, but every day they choose and re-choose.
हो सकता है कि जीवन कई अच्छे कामों में लगा हुआ हो, पर रोज वो कुछ चुनते हैं और फिर कुछ और चुन लेते हैं। वो अपने भाग्य को एक दिशा में ढलने नहीं देते।
They don't allow their destiny to take shape,
वो लगातार मार्ग से गिरकर और वापस आकर गिरकर और वापस आकर खुद को अस्थिर बनाते रहते हैं।
destabilizing themselves, constantly falling off and falling off falling off and falling off.
वो खुद पर असाधारण परेशानियाँ ले आते हैं।
They will bring enormous
इसीलिए नहीं कि उनमें कोई बुराई है, सिर्फ़ इसीलिए
not because there's anything evil about them, simply because they don't allow life to form itself.
क्योंकि वो जीवन को बनने नहीं देते।
It is like
ये कुछ ऐसा है कि जो चीज़ आकार ले रही है, उसे बार बार हिलाना।
keep on disturbing that which is taking shape. Every time you choose and unchoose,
हर बार जब आप चुनते हैं और त्याग देते हैं, आप अपने भाग्य की दिशा को बिगाड़ देते हैं।
you distort the course of your destiny. Lot of suffering, lot of things.
बहुत सारी साधना और कई चीज़ें करने के बाद आप एक निराशा की स्थिति का सामना करते हैं।
Today, face a frustrating situation.
कोई स्थिति निराश करने वाली नहीं होती।
If some situation you see and you get frustrated,
अगर आप किसी स्थिति को देखकर निराश हो जाते हैं और आप उस मार्ग को त्याग देते हैं जो आपने चुना है, कल सुबह फिर आप मार्ग पर चल देते हैं, लेकिन कुछ घंटों के लिए मार्ग को त्याग देने से आपने अपने भाग्य के बनने को, अपने भाग्य की दिशा को अस्थिर कर दिया है।
then you unchoose from the path that you have taken. Tomorrow morning again you're on, but by unchoosing yourself for a few hours, you have destabilized the formation of your destiny, the course of your destiny.
एक प्रतिबद्ध मन, एक ऐसा मन जिसकी प्रतिबद्धता स्थायी है और जो हमेशा के लिए चुन लेता है।
Determined mind, a mind of determination, a mind whose choice is permanent.
चुनाव करने के बाद आप खुद को चुनाव विहीन बना लेते हैं।
Once you make a choice, you make yourself choiceless. Such a mind will allow destiny to flow the way you have chosen.
ऐसा मन भाग्य को उस तरह से बहने देगा जिस तरह से आपने चुना है।